साथियों, हिंदी बुकशाला में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपने इस चैनल पे तैयारी करते हैं हम हिंदी की उच्च स्तरीय प्रतियोगी परीक्षाओं की, और उसी तैयारी के क्रम में, उसी तैयारी के क्रम में हम पढ़ रहे हैं काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र के अंतर्गत आज ये हमारी चौथी कक्षा है। छोटी छोटी सी कई कक्षाएँ हमारी हो गई हैं। आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन। अब तक की कक्षाओं में हम, हमने प्रमुख काव्यशास्त्री, उनके प्रमुख ग्रंथ जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसके अलावा काव्य लक्षणों को भी पढ़ लिया। काव्य लक्षण अर्थात जिन्हें देखकर आप यह तय कर पाते हैं कि कौन सा मात्र, कौन सा जो रचना है वह काव्य की श्रेणी में आएगी अथवा नहीं। आज हम काव्य हेतु पढ़ेंगे। हेतु अर्थात कारण। जैसे कि आप परीक्षाओं की तैयार, आप ये वीडियो देख रहे हैं, किस हेतु देख रहे हैं, किस कारण से देख रहे हैं, आपकी परीक्षा में सफलता प्राप्ति के लिए। तो हेतु हो गई आपकी परीक्षा में सफलता, या परीक्षा आपके लिए एक हेतु हो गई, एक कारण हो गई आपकी परीक्षा, जिसलिए आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। ठीक है, तो काव्य हेतु के संबंध में क्या लिखते हैं? हेतु शब्द का अर्थ है हेतुर्ना कारणम, अर्थात हेतु कारण को कहते हैं। अतः काव्य हेतु का अर्थ है काव्य की उत्पत्ति का कारण, यानी कि कोई कविता, हम्म, कोई कविता क्यों की जाती है, यही काव्य हेतु कहलाता है। किसी व्यक्ति में काव्य रचना की सामर्थ्य उत्पन्न कर देने वाले कारण काव्य हेतु कहलाते हैं। बाबू गुलाब राय के शब्दों में हेतु का अभिप्राय उन साधनों से है जो कवि की काव्य रचना में सहायक होते हैं। जब तक आपके पास कोई कारण नहीं होगा आप कार्य नहीं कर पाएँगे। आप कोई भी काम बिना कारण के नहीं कर सकते। तो ये जो आपका कारण है इसे काव्य के क्षेत्र में हेतु कहा जाता है। भारतीय काव्यशास्त्र में काव्य हेतु के तीन भेद बताए गए हैं, ध्यान से देखिएगा। प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। इनमें प्रतिभा सर्वप्रमुख काव्य हेतु है, जिसे कवित्व का बीज माना गया है। आचार्य भामह ने काव्य अलंकार में कवि की प्रतिभा को ही काव्य सृजन का मूल हेतु माना है। पूछा हुआ प्रश्न है कि भामह ने कौन सा जो है भेद प्रमुख माना है, तो काव्य अलंकार जो इनका ग्रंथ है जिसको हमने कल पढ़ा था, जिसके बारे में, वो उसमें कवि की प्रतिभा को ही सर्वश्रेष्ठ माना है। प्रतिभा कैसी होती है? प्रतिभा जन्मजात होती है। कोई किसी को ईश्वर उपहार में बहुत सुंदर कंठ दे देता है, वो बहुत अच्छा गायक बनता है। कई सारी चीजें होती है। देखिए तीनों को समझते हैं, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास। प्रतिभा जन्मजात होती है, व्युत्पत्ति होती है कि आपने कोई आपको उस विषय में समझाए, ज्ञान दे और धीरे धीरे आप उसे अपने अंदर उत्पन्न कर लें। अभ्यास होता है ना कि करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान, यानी आप में नृत्य का कौशल बचपन से तो नहीं था, लेकिन आपने किसी गुरु के सानिध्य में जाकर इतनी प्रैक्टिस की, इतना अभ्यास किया कि आप उसमें परफेक्ट हो गए। तो ये तीन कारण हो सकते हैं ना। वैसे ही काव्य सृजना के भी कि आप जन्मजात आप में गुण है, आप कवि बन गए, या आपने अभ्यास किया तो बन गए, या किसी के सानिध्य में आकर, या अन्य मतलब जो कितने सारे तरीके हो सकते हैं उनको इन तीन तत्वों में समाहित किया जाता है भारतीय काव्यशास्त्र में। इनकी व्याख्या आगे करेंगे, है ना। प्रतिभा क्या है, व्युत्पत्ति क्या है, अभ्यास क्या है, अच्छे से समझेंगे। इनमें प्रतिभा सर्वप्रमुख काव्य हेतु है। सर्वप्रमुख काव्य हेतु क्या है? प्रतिभा। अब भामह काव्यालंकार में कवि की प्रतिभा को मूल मानते हुए क्या लिखते हैं? गुरु उपदेशाध्यत्यु शास्त्रम जड़ध्योपलयम काव्यम तु जायते जातु कस्यचित प्रतिभा प्रतिभावत। भले ही कुछ भी हो, है ना, गुरु का उपदेश भी हो, चाहे शास्त्र भी पढ़ लो, लेकिन जो प्रतिभा है उसकी मुकाबला नहीं किया जा सकता। काव्य तु जायतु जातु कस्यचित प्रतिभा, लेकिन काव्य तो किसी प्रतिभावान के द्वारा ही लिखा जा सकता है, भले ही कोई कितना भी अभ्यास वो कर ले प्रयत्न, लेकिन काव्य तो किसी प्रतिभा प्रतिभावान बचपन से ही कोई ऐसा होता है जो अच्छी काव्य रचना कर सकता है। क्योंकि दंडी ने नैसर्गिक प्रतिभा, निर्मल शास्त्र ज्ञान और सुदृढ़ अभ्यास को संयुक्त रूप से काव्य सृजन का हेतु माना है। इन्होंने क्या कहा? नैसर्गिक प्रतिभा, तो प्रतिभा भी आ गया, निर्मल शास्त्र ज्ञान व्युत्पत्ति भी आ गई और सुदृढ़ अभ्यास। इनमें इसने तीनों, दंडी ने तीनों हेतुओं को स्वीकार किया है। ठीक है, अब ये कहते हैं कि भले गुरु कितना उपदेश दे, चाहे कोई कितना भी शास्त्र पढ़े, लेकिन प्रतिभा तो किसी किसी में ही होती है और वो सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन दंडी ऐसा कहते हैं कि ये तीनों मिलकर काव्य सृजन का कारण बनते हैं। नैसर्गिकी च प्रतिभा श्रुतम च बहु निर्मलम अमंदाश्चाभि योग योगस्या कारणम काव्य संपदः। आचार्य वामन ने काव्य हेतु के स्थान पर काव्यांग शब्द का प्रयोग किया है। इन्होंने लोक विद्या और प्रकीर्ण को काव्यांग स्वीकार किया है। लोको विद्या प्रकीर्णस्य काव्यांगनी, तो इन्होंने काव्यांग कहा, ये याद कर लीजिएगा। वामनों का संबंध लोक से होता है, ये बन, जो ब्राह्मण जाति होती है ये लोक को रीति सिखाती है ना। वामन कौन है? रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं। और रीति का उपयोग आप कहाँ करोगे? लोक में ही करोगे ना। तो लोको, ये वाली, ये सिर्फ ट्रिक है ना, ऐसा कुछ नहीं है। ये लोको विद्या प्रकीर्ण से काव्यांगिनी, यहाँ आचार्य वामन का लोक से तात्पर्य है लोक व्यवहार। विद्या के अंतर्गत उन्होंने शब्द शास्त्र, अभिधान कोश, छंद शास्त्र, कला, काम शास्त्र तथा दंड नीति को लिया है। मतलब वो कह रहे हैं कि लोक में जो व्यवहार करके ही सीखा जा सकता है। स्पष्ट है विद्या से उनका अर्थ व्युत्पत्ति है। प्रकीर्ण के अंतर्गत उन्होंने लक्ष्य ज्ञप्त काव्य परिचय, अभियोग काव्य रचना का उद्योग, वृद्ध सेवा, प्रतिभा और अवधान चित्त की एकाग्रता को लिया है। वस्तुतः वामन प्रतिभा को ही काव्य सृजन का मूल मानते हैं। कवितस्य बीजम प्रतिभा भावन कवित्व बीजम।
ठीक है, ये भी मूलतः प्रतिभा को ही मानते हैं। चाहे बात करें भामा की, चाहे बात करें वामन की, दोनों प्रतिभा को स्थान देते हैं। पूछा हुआ प्रश्न है, आचार्य रुद्रट ने शक्ति, प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास को काव्य हेतु मानते हुए कहा है, काव्य में असार वस्तु को दूर करने, सार ग्रहण करने और चारुता अर्थात सुंदरता लाने के कारण शक्ति, व्युत्पत्ति और अभ्यास ये तीनों स्थान पाते हैं। उन्होंने प्रतिभा को शक्ति कहा है। इसके दो भेद किए हैं, सहजा और उत्पाद्या। सहजा नैसर्गिक शक्ति है और उत्पाद्या व्युत्पत्ति शक्ति है, जिसको आपने व्युत्पत्ति किया, उत्पन्न किया है। आचार्य मम्मट ने शक्ति, निपुणता और अभ्यास को संयुक्त रूप से काव्य हेतु स्वीकार किया है। शक्ति, निपुणता, लोकशास्त्र, काव्याद वेक्षणात् काव्यज्ञ शिक्षा अभ्यास इति हेतुस्त दुदुभवे दुदुभवे। जयदेव ने चंद्रालोक में कहा है कि श्रुतम, श्रुत, व्युत्पत्ति और अभ्यास सहित प्रतिभा की ही कविता का हेतु है, जैसे मिट्टी पानी के संयोग से बीज बढ़कर लता के रूप में व्यक्त होता है। जैसे मिट्टी पानी के संयोग से बीज बढ़कर लता के रूप में व्यक्त होता है। श्रुति, व्युत्पत्ति जो आपने सुना है, सुनकर शास्त्रों के ज्ञान से। पंडित राज जगन्नाथ ने व्युत्पत्ति और अभ्यास को काव्य का हेतु ना मानकर प्रतिभा का हेतु स्वीकार किया। उन्हीं, उनका कहना है कि काव्य का कारण केवल कवि में रहने वाली प्रतिभा है और उस प्रतिभा को आप व्युत्पत्ति सुनकर या अभ्यास के माध्यम से ग्रहण कर सकते। तस्य च कारणम कवि गता केवलाम प्रतिभा। प्रतिभा, अब प्रतिभा क्या है इसको सुनिए। काव्य हेतु में प्रतिभा का स्थान सर्वोपरि है। प्रतिभा नित्य नवीन उद्भावना करने वाली मानसिक शक्ति है। भट्टतौत ने नए नए भावों के उन्मेष से युक्त प्रज्ञा को प्रतिभा कहा है। प्रज्ञा नव नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा विदु पूछा जाता है। प्रज्ञा नवोन्मेषशालिनी जो बुद्धि होती है, प्रज्ञा होती है, उसे प्रतिभा कहते हैं। और ये किसकी पंक्ति है? भट्टतौत की पंक्ति है, पूछी गई है परीक्षा में, देखिएगा। प्रतिभा देखिए जन्मजात होती है। आचार्य अभिनव गुप्त ने प्रतिभा को अपूर्व वस्तुओं के निर्माण में सक्षम कहा है। प्रतिभा अपूर्व वस्तु निर्माणाक्षमा प्रज्ञा। आचार्य राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। आप लोग पुस्तक के विषय में जानना चाह रहे हो तो ये वैसे आपको सब जो नियमित विद्यार्थी है पता होगा, फिर भी बता दूं, यह गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक है जो कि हम पूरी पढ़ने वाले हैं अपनी परीक्षाओं से पूर्व। तो इसी में से काव्यशास्त्र वाला पोर्शन जो इसका पांचवा और अंतिम पोर्शन है वो मैं पहले करवा रही हूँ आपको, क्योंकि बाकी सब चीज़ें हम पूर्व में अन्य माध्यमों से पढ़ सके हैं। अब इसके नोट्स वगैरह वो भी धीरे-धीरे आएंगे, लेकिन ये बुक हम पढ़ रहे हैं इसलिए क्योंकि इसमें पुराने पेपर से पूछे हुए प्रश्नों को वन लाइनर के रूप में सेट कर दिया है। ठीक है, साथ ही साथ चैनल पे नए हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट जरूर चेक करिएगा। उच्च first grade, कॉलेजलेक्चरर, नेट जेआरएफ के लिए तैयारी कर रहे हैं तो शुक्ल का इतिहास ग्रंथ आपको पढ़ना अनिवार्य है, चैनल पे प्लेलिस्ट में पूरा उपलब्ध है। आज से ही एक से दो वीडियो शुरू कर दीजिए उसके। सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं अथवा आप पहली बार हिंदी साहित्य से परिचित हो रहे हैं तो हिंदी साहित्य का सरल इतिहास बुक, बहुत छोटे छोटे से वीडियोस हैं, वह बुक भी चैनल पे प्लेलिस्ट में आप उसको पढ़ लीजिए। इसके अलावा जो आपके सिलेबस में रचनाएं लगी हुई हैं जिसमें कहानी, उपन्यास, नाटक, निबंध वगैरह जो कुछ भी हैं, अथवा आपकी जो कविताएं जितनी भी लगी हुई हैं वो सब प्लेलिस्ट में उपलब्ध हैं, आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। हाँ, गद्य की रचनाओं के लिए आप हमारा जो अन्य चैनल है हिंदी बुकशाला, जो अभी नया ही है, उसमें आपको गद्य रचनाएं मिल जाएंगी, उपन्यास, नाटक और जो भी किताबें हैं आपकी वो आपको बुकशाला पे मिल जाएंगी। नाइन्थ टू ट्वेल्थ की भी बुक आपको वहाँ पर एनसीईआरटी वाली जो वर्तमान सिलेबस में सम्मिलित है वो भी मैं आपको हिंदी की करवाऊंगी, लेकिन वो बुकशाला पे करेंगे। नए विद्यार्थियों को मैंने सूचित कर दिया है, दोनों चैनल को प्लेलिस्ट चेक करिए, पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, लेकिन वो तब है जब आप संतुष्ट हों। आचार्य राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, पूछा जाता है कार्यत्री प्रतिभा और भावित्री प्रतिभा। देखिए यहाँ पर मैं आपको पुस्तक पढ़ा रही हूँ तो बहुत ज़्यादा इसमें व्याख्या की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि लेखक ने जो लिखा है वो मैं पढ़ के सुना रही हूँ। लेकिन आपको यदि समझ में नहीं आ रहा है तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ये सारी चीज़ें मैं आपको स्वयं भी नोट्स के माध्यम से आपको तैयार करके समझा दूंगी। ठीक, कार्यत्री प्रतिभा और भावित्री प्रतिभा। कवि का उपकार करने वाली प्रतिभा को कार्यत्री प्रतिभा कहते हैं तथा सहृदय का उपकार करने वाली प्रतिभा को भावयित्री प्रतिभा कहते हैं। अब इसमें जब रस की बात करते हैं तो रस का परिपाक दो लोगों में होता है, एक जो रचना कर रहा है और दूसरा जो उसको सुन रहा है या पढ़ रहा है। ठीक, तो जो कवि का उपकार करती है कार्यत्री प्रतिभा होती है, और जो सुनने वाले का, अब आपको कैसे समझाऊं, उसको पुनः नाटक का उदाहरण देती हूँ कि एक तो वो है जो नाटक को लिख रहा है या मंचित या अभिनय कर रहा है, और एक है जो उसको देख रहा है। तो जो अभिनय करने वाले की मदद कर रही है, उसको अभिनय करने में जो सहायता कर रही है, वो उसकी कार्यत्री प्रतिभा है। और जो आपके हृदय में उसके लिए भाव उत्पन्न करके जो उसकी सहायता कर रही है, उसके प्रति आनंद बढ़ा रही है, उसको देखने की चाहत बढ़ा रही है, तो वो भावयित्री प्रतिभा है। ठीक, आचार्य वाग्भट्ट ने लिखा है कि प्रसन्न पदावली नए नए अर्थों तथा उक्तियों का उद्बोधन करने वाली कवि की स्फुरणशील सर्वोन्मुखी बुद्धि को प्रतिभा कहते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रतिभा को अंतःकरण की उद्भावित क्रिया कहा है। ठीक है, तो काव्य हेतु के संबंध में किस किस आचार्य ने क्या क्या कहा है ये सब यहाँ पर लिखा हुआ है। व्युत्पत्ति का अर्थ है बहुयोग्यता या प्रगाढ़ पांडित्य। राजशेखर ने लिखा है कि उचित अनुचित का विवेक व्युत्पत्ति है, उचित अनुचित विवेको व्युत्पत्ति ही। अब कोई बहुत ज़्यादा व्युत्पत्ति को उन्होंने स्पष्ट नहीं किया है। खैर, मैं आपको जैसा कि मैंने कहा अभी तो किताब पढ़ रहे हैं तो जो किताब में लिख रहा है उसकी ही हल्की फुल्की व्याख्या करेंगे, लेकिन आपको इसको अच्छे से समझा दिया जाएगा।
प्रगाढ़ पांडित्य राजशेखर ने लिखा है। व्युत्पत्ति का अर्थ राजशेखर ने क्या बताया? बहुयज्ञता या प्रगाढ़ पांडित्य। तो ये तो प्रतिभा जैसा ही कुछ हो गया ना। अभ्यास। काव्य रचना के लिए निष्ठापूर्वक बार बार किए जाने वाले प्रयत्नों की अखंड श्रृंखला ही अभ्यास है। राजशेखर के अनुसार निरंतर प्रयास करते रहने को अभ्यास कहते हैं। यदि आप शास्त्र, बहुत सारा शास्त्रों को पढ़ लें तो आप में बहुयोग्यता और प्रगाढ़ पांडित्य आ जाएगा, तो वो व्युत्पत्ति है। प्रतिभा जो जन्म के साथ आपको गुण मिला है। व्युत्पत्ति वो है जो आपने बहुत सारे शस्त्रों को, शास्त्रों को देख देख के सीख सीखा है, जाना है। और अभ्यास वो है जो आप कर्म कर रहे हो निरंतर। अब काव्य हेतु हमने पढ़ लिए, काव्य प्रयोजन भी पढ़ लेते हैं क्योंकि फिर कल से हम अपना रस संप्रदाय प्रारंभ करेंगे। काव्य प्रयोजन। काव्य प्रयोजन का तात्पर्य है काव्य रचना का उद्देश्य। वस्तुतः कवि काव्य प्रयोजन काव्य प्रेरणा से अलग है, क्योंकि काव्य प्रेरणा का अभिप्राय है काव्य की रचना के लिए प्रेरित करने वाले तत्व, जबकि काव्य प्रयोजन का अभिप्राय है काव्य रचना के अनंतर प्राप्त होने वाला लाभ। काव्य का प्रयोजन क्या है? काव्य से क्या फायदा है जो काव्य रचना की जाए? कविता क्यों लिखी जाए? कविता से क्या मिलता है? आचार्यों ने निम्नलिखित काव्य प्रयोजन बताए हैं। भरत मुनि ने कहा है, धर्म, यश, आयुष, हित, बुद्धि वृद्धि, लोक उपदेश, दक्षता और चरम विश्रांति की प्राप्ति, ये काव्य प्रयोजन है। आठ काव्य प्रयोजन बताए हैं। भामा ने लिखे हैं चार, इसको मैंने आपको पहले वीडियो में समझा दिया था। चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, कीर्ति, सकल कला ज्ञान और प्रीति। दंडी ने लोक व्युत्पत्ति, बामन ने कीर्ति और प्रीति प्रीति, पीर, सॉरी, प्रीति। रुद्रट ने धर्म कीर्ति, अनो, अनर्थोपशम, अर्थ सुख प्राप्ति। आनंद वर्णन ने विनय विनय नस मुख्यकरण और प्रीति। कुंतक ने चतुर्वर्ग फल प्राप्ति। चतुर्वर्ग आप समझते हैं चतुर्वर्ग कौन होता है? धर्म, अर्थ और काम और मोक्ष। ये चतुर्वर्ग, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति। व्यवहार ज्ञान और परम आह्लाद। महिम भट्ट ने रस में सदुपदेश और परमाह्लाद। अभिनव गुप्त ने चतुर्फल, चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, जय सम्मति उपदेश, परमानंद और यश। भोज ने कीर्ति और पीर्ति, प्री, ओहो, पीर्ति नहीं, प्रीति। मम्मट ने यश प्राप्ति, वित्तीय लाभ, लोक व्यवहार, शिवेतर छते, अमंगल का नाश, सदप्यर निर्वृत्ति, तत्काल परमानंद की प्राप्ति और कांता सम्मित उपदेश। इनकी ये पंक्तियां भी हैं। इनके, इन्होंने जो इसके बारे में सूक्ति कही है उन्हीं का ये अर्थ है। कांता सम्मत उपदेश देने वाली कविता को किसने माना है? मम्मट ने। हम्म, कई बार मैं भी तो आपसे कह देती हूँ, किताबें सबसे अच्छी फ्रेंड है, किताबों से दोस्ती कर लीजिए। Netshala पर आप रहेंगे तब तक जब तक आपका पेपर है, उसके बाद आप इस चैनल को छोड़ देंगे। लेकिन हिंदी बुकशाला एक ऐसा चैनल है जिससे आप ताउम्र जुड़े रहिए, जीवन भर जुड़े रहिए और अच्छी अच्छी रचनाओं से आप ज्ञान प्राप्त करते रहिए। ठीक है, अब ये इनकी पंक्तियाँ कुलपति मिश्र ने काव्य प्रयोजन कहा है, जस संपत्ति आनंद अति दुरितन डारे सोए, होत कवित ते चतुरई जगत राम बस होए। ये कौन कहते हैं? कुलपति मिश्र कहते हैं। देव क्या कहते हैं? देव कहते हैं, रहत न घर बर धाम धन तरुवर सरवर कूप, जस शरीर जग में अमर भाव्य काव्य रस रूप। सियावर रामचंद्र की जय। देव कहते हैं, देव कहते हैं कि घर बार धाम धन पेड़ सरोवर कूप कुछ भी नहीं रहता, लेकिन काव्य रस हमेशा रहेगा, वो आपको अमर कर देगा। सोमनाथ कहते हैं कि रति वित्त विनोद अरो अतमंगल को देत, करो भलो उपदेश नित वह कवित चित चेत। कीर्ति देती है, वित्त भी देती है। वित्त भी तो प्राप्त कर लेते हो ना, अच्छी कविताएँ लिख के सेल कर देते हो फ़िल्मों के लिए, गानों गाने भी तो कविता ही है ना, तो वित्त भी देती है, विनोद भी करती है, अति मंगल को भी देती है, भला उपदेश भी देती है, वह कविता चित्त में निवास करती है। भिखारी दास कहते हैं, एक लहे तप पुंजन के फल ज्यो तुलसी अरु सूर गुसाई, एक लहे बहु संपत्ति के शव भूषण ज्यो बर वीर बढ़ाई, एकन को जस ही सो प्रयोजन है रस खान रहीम की नाही, दास कवि तन की चर्चा बुद्धिबंतन को सुख दे ठब दे सब ठाई। बहुत ही सुंदर भिखारी दास ने लिखा है। वह वो कहते हैं कि चाहे किसी प्रकार से काव्य रचना हो, उसमें आपके अलग अलग हो सकते हैं। कोई भूषण है, ये लोग क्या है, वीर रस की कविता लिख रहे हैं, तुलसी अलग तरीके की लिख रहे हैं, सूरदास वात्सल्य भाव की लिख रहे हैं, रसखान और रहीम कृष्ण के प्रेम से लिख रहे हैं, रहीम नीति के लिख रहे हैं दोहे। लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है? कवि भिखारी दास तो कहते हैं कि कविताओं की चर्चा करना बुद्धिमानों को हर तरीके से दे सब ठाई, चारों ओर से हर तरीके से केवल और केवल सुख देता है। पुनः पढ़ के सुनाती हूँ, ये मुझे थोड़ा अच्छा लग गया। एक लहे तप पुंजन के फल ज्यो तुलसी और सूर गुसाई, एक लहे बहु संपत्ति के शव भूषण ज्यो बरबीर बढ़ाई। एकन को जस ही सो प्रयोजन, एक को केवल जस से ही प्रयोजन है, रसखान रहीम की नाही। वो ऐसे दोहे लिखते हैं जिससे उन्हें जस ही मिले, जैसे रसखान और रहीम। और एक तप पुंजन के फल, एक अपनी तपस्या से पुंजित जो फल हैं उनके लिए लिखते हैं, क्योंकि ये तुलसी और सूरदास ये भक्त पहले हैं, कवि बाद में। एक लहे बहु संपत्ति और एक केशव और भूषण, इन्होंने बरबीड़ की बढ़ाई करके संपत्ति का अर्जन किया ना, क्योंकि हम सब जानते हैं भाई, हम रामचंद्र शुक्ल का इतिहास ग्रंथ पढ़कर बैठे हैं, हम सब जानते हैं कि केशव और भूषण रीतिकाल में दरबारी कवि थे, तो इन्होंने कविता करके अपना बहु संपत्ति, बहुत सारी संपत्ति अर्जित अर्जन की। और तुलसी और सूरदास ने क्या अर्जित किया कविता से? उन्होंने तप अर्जित किया, पुंज अर्जित किए। और और एक को केवल यश की कामना से किसने लिखा? रसखान और रहीम ने लिखा, नीति के दोहे लिखे। लेकिन दास कवि दास कवि तन की चर्चा बहु बुद्धिवंतन को देत सुख सब थाई। ठीक है, आगे देखते हैं, मैथिली शरण गुप्त की पंक्तियाँ पूछी जाती हैं।
केवल मनोरंजन ही कवि का कर्म न हो, केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। केवल मनोरंजन के लिए कविता नहीं लिखी जानी चाहिए, उसमें कुछ उपदेश तो होना चाहिए। शुक्ल क्या कहते हैं? कविता का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य हृदय का सामंजस्य स्थापन है। तो रामचंद्र शुक्ल का निबंध है कविता क्या है, उससे आप काव्य के संबंध में उसको आप देख लीजिएगा, क्योंकि उसके ही यह पंक्तियां हैं। प्रारंभ में भी उसी की पंक्तियां हैं, दो तीन इनके पढ़े थे हमने, मुक्तावस्था, ज्ञान दशा वाला और अंत्यवृत्तियों का, वो सब पढ़े थे, वो सब उसी में है। कविता क्या है निबंध से लिए गए हैं। तो ये मुश्किल से आपका पंद्रह मिनट का वीडियो हुआ देखी जाए तो। तो ये इसमें आपने काव्य प्रयोजन, काव्यहेतु दोनों कंप्लीट कर लिए हैं। कल की कक्षा में हम रस संप्रदाय प्रारंभ करेंगे। आशा करती हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा। अच्छा लग रहा हो तो यार आप वीडियो को लाइक करिए। आप लोग वीडियो को लाइक करने में कंजूसी करते हैं, ये बात मुझे आपकी बिल्कुल पसंद नहीं है। और अपने मित्रों में शेयर भी कीजिए यदि आपको अच्छा लगे तो, ठीक है। और हिंदी बुकशाला पे भी साथ ही साथ चेक करते रहिए। काव्यशास्त्र से ही भाई काम नहीं चलेगा, बुक्स से भी बराबर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनके लिए बुकशाला को चेक कर लीजिए ना फटाफट। वहाँ डेली वीडियोज़ देखिए, कहानी, निबंध, कविताएं, इन सबको साथ में साथ करते रहिए। अपने बाद के लिए पढ़ने के लिए इन सबको मत रखिए, ठीक है। इन इनको साथ ही साथ हिंदी बुकशाला पे पढ़ते रहिए। मेरी कोशिश है कि मैं आपकी परीक्षा तक प्रतिदिन आपको नियमित वीडियो दे पाऊँ, लेकिन किसी कारणवश वीडियो नहीं आता है तो प्लेलिस्ट से पुरानी किताबें, पुराने पेपर, सब कुछ पुरानी किताबें नहीं सॉरी, पुराने पेपर, शुक्ल और सरल इतिहास की बुक पूरी पूरी करनी है। अब ज़्यादा क्या कहूँ, आप लोग तो स्वयं समझदार हैं, ठीक है। मिलती हूँ आपसे कल रस संप्रदाय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।